अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, welcome back. कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत यम्मी recipe शेयर करने लगी हूँ, garlic paratha. बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी और बहुत क्रिस्पी बनता है। आप ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है वन कप मैदा, वन कप आटा, प्लेन आटा है जो हम घर में रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं। हाफ कप मैंने लिया है मेल्टेड बटर, आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। One tablespoon oil, one tablespoon chilli flakes, one teaspoon नमक, four tablespoon chopped garlic, one cup हमें चाहिए होगा बारीक कटा हुआ धनिया। अब सबसे पहले हम आटा गूंद लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमने ऐसे ही आटा गूंदना है जैसा हम अपने घर में रूटीन में गूंदते हैं, लेकिन थोड़ा सा ये आटा हमें सख्त रखना होता है। रोटी बनाने के लिए हम थोड़ा नरम आटा लेते हैं, लेकिन ये पराठे के लिए थोड़ा सा हमने सख्त आटा लेना है। बहुत अच्छी तरह से मैंने इसको गूंद लिया है। अब हम इसके ऊपर ऑयल लगाकर इसे तकरीबन आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। तीस मिनट हो गए हैं, आटा हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है। अब हमने इसके पेड़े निकालने हैं, जितना जितना हमें पराठा चाहिए। मैंने चार पराठे बनाने हैं। अब हम सबसे पहले एक पेड़े को रोटी की तरह बारीक बेल लेंगे। थोड़ा सा हम मैदा डस्ट करेंगे। इस तरह से हम इसे जितना बड़ा कर सकते हैं हम इसे कर लेंगे और इतना ही हमने इसको बारीक करना है। जितना बारीक और जितना बड़ा करेंगे उतने ही हमारे अच्छे और लेयर वाले पराठे बनेंगे। अब हम सबसे पहले इस पर बटर लगाते हैं। अब हमने इस पे इस तरह से मैदा डस्ट करना है। अब हम इस पे चॉप किया हुआ लहसुन डाल देते हैं। अब हम इस पे चिली फ्लेक्स इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। अब हम इस पर धनिया डाल देंगे। अब हमने यहाँ से लेकर इसको इस तरह से प्रेस करना है और हमने इसे इस तरह से फोल्ड करना है जिस तरह से कागज़ का पंखा बनाते हैं, इस तरह से। एक दफ़ा हमने उठा के इस तरह से इसको आगे करना है और एक तरह से इस तरह से पीछे।
और अब हमने इस साइड पर भी बटर लगा देना है और ये वाला कॉर्नर पकड़ के इस तरह से हमने इसको फोल्ड करना है। ये वाली साइड हमने इस तरह से अंदर करके इस तरह से इसको दबा देना है। अब इसी तरह से मैंने सारे पराठे रेडी कर लेने हैं, फिर मैं आपको इनको बेल कर दिखाती हूँ। पेड़े हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इन्हें दस मिनट के लिए रेस्ट देते हैं। दस मिनट हो चुके हैं। अब हम सबसे पहले एक पेड़ा लेंगे। इस तरह से इसको आराम आराम से हमने बड़ा करना है, पहले हाथ की मदद से और फिर बेलने की मदद से। इस तरह से एहतियात से इसको बेल लें। इस पराठे को ज़्यादा बड़ा भी नहीं करते और एक ही साइड पर बेलते भी नहीं है, पहले एक साइड पे फिर दूसरी साइड पे, ताकि इसकी लेयर्स ख़राब ना हो जाए। अब मैं आपको ये पका कर दिखाती हूँ। पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपना पराठा डाल देते हैं। जब एक साइड इसकी कुक हो जाएगी दो तीन मिनट के बाद फिर मैं इसकी साइड चेंज करूँगी। एक साइड इसकी कुक हो चुकी है, अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं। दूसरी साइड भी इसकी कुक हो चुकी है। अब हम इस तरह से साइड चेंज करके इसके ऊपर बटर लगाएंगे। आप देसी घी, ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं। पराठा हमारा रेडी हो चुका है। बहुत मज़े की लहसुन की खुशबू आ रही है और ये देखें कितना ही खूबसूरत लग रहा है। इससे इससे ज़्यादा हमने डार्क कलर नहीं देना, ये इस तरह से ही खूबसूरत लगता है। अब मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। हमारा मज़ेदार क्रिस्पी garlic paratha रेडी है। बनाइए और इंजॉय करें। बहुत मज़े का बनता है, बहुत अच्छी खुशबू है, बहुत ही अच्छा इसमें लहसुन का फ्लेवर आता है। मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।